हेलो फ्रेंड्स, कैसा हाल है? आई होप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आया हूँ मुड्ढे में प्लेट और बैग में प्लेट और सूट की cutting किस तरीके से करनी है। चलिए फ्रेंड्स, जो भी हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ऑन रखें और वीडियो को ज़रूर से लाइक करें। ये नीचे हमारा बॉर्डर हो चुका है। इस तरीके से हमें बॉर्डर का निशान लगा लेना है ढाई इंच के करीब। और जो हमारी लंबाई आएगी इसकी, यानी कि चालीस है, तो आधे इंच एक्स्ट्रा रखेंगे हम। इस तरीके से हमें निशान लगा लेना है। और चलिए अब चेस्ट की बारी आती है। जो हमारी चेस्ट तैयार रखनी है वो कितने पर रखनी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। निशान लगाकर हमें साढ़े छः इंची पर चेस्ट का निशान लगा लेना है और कमर का निशान लगा लेना है साढ़े चौदह इंच पर। और हिप का जो निशान हमारा तैयार आएगा वो आएगा इक्कीस इंच पर। इस तरीके से हमारे तीन निशान लगकर तैयार हो जाएंगे। ये निशान लगते हैं एक तो लंबाई ज़्यादा वजह की होने होने से, और इस तरीके से हमें निशान तीनों लगा लेने हैं। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ जो इसका तैयार नाप आएगा हमारा। इसमें हमने बिल्कुल फिक्स नाप लिया है और यहाँ पर तीन इंच की लूजिंग देंगे हम और दो इंच की देंगे हम कमर पर लूजिंग। और तैयार नाप आपको बिल्कुल फिक्स आपको लिख कर दिखाएंगे हम। जो ऊपर से हमारा आया है सवा इक्कीस इंच आया, यानी कि साढ़े इक्कीस इंच आया है। और कमर पे से हमारा जो तैयार नाप आया है साढ़े उन्नीस इंच आया है, दो इंच का लूज़ देकर। और यहाँ पर भी हम दो इंच का लूज़ देंगे। और तैयार नाप जो हमारा आएगा हिप का वो भी मैं आपको बताऊंगा। हमने इसमें डेढ़ इंच आगे एक्स्ट्रा लिया है कपड़ा। हिप पर जो आया हमारा नाप साढ़े बाईस इंची आया है और दामन रखेंगे हम तेईस इंची। इस तरीके से हमें निशान लगा लेने हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमने डेढ़ इंची का जो निशान आगे को लगाया था, इस तरीके से हम फिटे से बिल्कुल सीधी लाइन खींचनी है। ये हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा जो अंदर की साइड मुड़ेगा। चलिए यहाँ पर भी हम फिटे से निशान लगाएंगे। इस तरीके से हमें फिटे का निशान लगा लेना है। और जो हमारे कमर के निशान लगेंगे वो भी हम इसमें एडजस्ट करेंगे। पौने तीन इंच की हमें ब्रोडिंग रखनी है गले की। हमारा जो गला है आगे का आठ है और पीछे का सात इंच है, साढ़े सात। और इसका जो तीरा रखा हमने साढ़े बारह इंची का हमारा तीरा तैयार हो जाएगा। और यहाँ से हमारा मुड्ढे की गोलाई अच्छी तरीके से आ जाएगी। इस तरीके से हमें गोलाई कर लेनी है। दो सूत हमें पीछे को हटा लेना है। इस तरीके से हम दो एक सूत पीछे को हटा लेंगे और दो सूत के करीब हम कंधे भी गिराएंगे। पहले हम गोलाई करेंगे अच्छी तरीके से। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमें गोलाई कर लेनी है निशान पर। ये हमारी गोलाई इस तरीके से हो जाएगी। देखिए फ्रेंड्स, आपको निशान भी नज़र आ गया होगा। अब इसमें हम जो करेंगे, मुड्ढे में प्लेट डालेंगे, पहले निशान लगाएंगे बिल्कुल बीचम बीच, और इस तरीके से निशान लगाकर प्लेट का निशान लगा लेंगे। और मैंने आपको बताया था कंधी दो सूत गिरानी है, कंधे भी हम गिरा लेंगे। और सबसे मेन चीज़, अगर मुड्ढे में आप प्लेट डाल ले हो, कम से कम एक इंची कपड़ा छोड़कर cutting करनी है आपको। उसका रीज़न मैं आपको दिखाऊंगा आगे।
और नीचे तक हमें cutting कर लेनी है। हमने यहाँ पर कुटका लगा लिया है और यहाँ पर पहले हम प्लेट का निशान लगाएंगे, करीब आधा इंची प्लेट डालेंगे इसमें हम। ये हमने सुई से बिल्कुल फिक्स निशान लगा लिया है यहाँ पर। अब चलिए पहले इसकी हम cutting कर लेते हैं अच्छी तरह से स्केल से। ये हमारा गोल वाला स्केल है, इसको हम गोलाई में अच्छी तरीके से cutting कर लेंगे। जो हमारा तैयार नाप आएगा उसका हम निशान लगाएंगे, पहले सवा इक्कीस इंच पर हम तैयार कर लेंगे। इस तरीके से हमें निशान लगा लेने हैं। और देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो मुड्डा आ रहा साढ़े नौ इंच का आ रहा है, यानी कि नौ इंची तैयार हो जाएगा। अब इसे हम गोलाई में अच्छी तरीके से पहले cutting कर लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारी इस तरीके से गोलाई अच्छी तरीके से हो जाएगी। सबसे मेन चीज़ जो है इसमें गोलाई है। अगर आपकी गोलाई बहुत अच्छी तरीके से हो जाती है तो आपका सूट भी फिनिशिंग में अच्छी तरीके से आ जाएगा। और इस तरीके से हमें निशान लगा लेने हैं। ये हो चुकी है हमारी बैक नीचे और ये सामने हो चुका हमारा ऊपर। चलिए अब इसकी cutting कर लेते हैं। आधे इंच छोड़कर हम cutting करेंगे इसकी और दबाव छोड़कर इस तरीके से हमें cutting करने में और सबसे आसान तरीका मैं आपको दिखाता हूँ। इस तरीके से बैक cutting कर लेनी है और नीचे से हमें जो हमने सामना cutting करा था उसी तरीके का cutting कर लेना है। चलिए देखिए हमारा बैक में यानी कि सामने प्लेट हो चुकी है और मैं आपको दिखा देता हूँ कि इस तरीके से निशान लगा लेने हैं। देखिए फ्रेंड्स, अच्छी तरीके से हमारी cutting हो चुकी है, बहुत अच्छी तरीके से। और बैग में दस इंची पर हमें प्लेट का निशान लगा लेना है और साइड से लगाएंगे हम चार इंची पर और आठ इंच की इसमें हमें प्लेट का निशान लगा लेना है बीचम बीच इस तरीके से। ये हमारी प्लेट का निशान लगकर तैयार हो चुका है और जो हमारा ऊपर से आया है दस आया है और नीचे से आठ इंच से हो चुकी है। अब इसकी हम बाजू cutting करेंगे। पहले हम निशान लगाएंगे, फिर उसके बाद हम लंबाई का निशान लगाएंगे। साढ़े नौ इंच की हमारी बाजू है, आधा इंच एक्स्ट्रा रखेंगे हम और इसमें हम डेढ़ इंच का नीचे को यानी कि एक्स्ट्रा कपड़ा मोड़ने के लिए रखा है। और इसमें जो हमारी मोहरी आएंगी वो आएंगी बारह इंच की। तीन इंच का मुड्ढा गिराएंगे और मुड्ढा हमारा थोड़ा एक्स्ट्रा फालतू रहेगा इसमें। नौ इंच का मुड्ढा काट रहे हैं इसमें। और इस तरीके से सेक पट्टी भी लगा लेनी है और नीचे जो हमने निशान लगाए थे वहाँ पर भी हम निशान खींच लेंगे और गोलाई कर लेंगे फ्रेंड्स इस तरीके से हम। फिर इसके बाद हम cutting करेंगे बाजू की और हमें ये बीच में लाइन सी नहीं लेनी है, ये डार्क लाइन जो आ रही है हमारी नीली सी, तो इसकी भी हम cutting कर लेंगे थोड़ी सी। और इस तरीके से हम कपड़े का इसमें जोड़ भी लगा लेंगे। ये हमारी बाजू cutting हो चुकी है। आप इस तरीके से हमें cutting कर लेनी है। इसमें हम गहराई बाद में देंगे जोड़ लगाकर और इस तरीके से बाजू cutting होती है।